आप जो है मनुस्मृति पढ़िए, उसमें पूरा लिखा हुआ है। आप
मनुस्मृति कैसे पढ़े? मनुस्मृति तो बाबा साहब अंबेडकर जला दिए थे। मनुस्मृति बाबा साहब अंबेडकर।
अब देखिए, आप बाबा साहेब को पढ़ रहे हैं तो फिर मनुस्मृति कहाँ से समझ में आएगा? आप जब बाबा साहेब को आप कोई एक व्यक्ति का लिखा हुआ फॉलो कर रहे हैं तो पूरा ब्रह्मांड को आप कैसे फॉलो करिएगा?
हाँ। यानी कि बाबा साहब को पढ़ेंगे तो मनुस्मृति नहीं समझ में आएगा ना?
एक एक नहीं समझ में आएगा। एक व्यक्ति को आप फॉलो कर करके ग्रंथ को नहीं समझ सकते हैं, ग्रंथ के रहस्य को नहीं समझ सकते।
हम्म। यानी कि बाबा हाँ हाँ यानी कि
हमारे मोदी जी कहते हैं सबका साथ सबका विकास।
हम्म।
जब तक पैर हमारा साथ नहीं देगा तब तक हम खड़े नहीं रह सकते हैं।
हम्म।
गर्दन से ऊपर ब्राह्मण बताया गया है, जो बोलने वाले हैं वो ब्राह्मण हैं, और जो रक्षा करने वाले हैं हाथ, ये क्षत्रिय हैं, और ये जांग को बताया गया है वैश्य, और शूद्र को बताया गया है चरण।
हम्म। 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 हम्म।
अब भगवान का जब तक हम लोग चरण नहीं पकड़ते हैं तब तक कल्याण भी नहीं होता है।
हम्म। तो शूद्र का कहीं कोई कहाँ कोई ब्राह्मण चरण पकड़ता है?
मुंह कौन आदमी मुंह अपना मुंह से अपना पैर खाता है?
हम्म।
तो ढोल को देखते हैं, एक तरफ चमड़ा लगा रहता है, इधर भी चमड़ा लगा रहता है, बीच में खाली रहता है, समझ रहे हैं ना, बीच में खाली रहता है ढोल।
हम्म। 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 हम्म।
गवार भी उसी तरह रहता है, उसका पूरा मन खाली रहता है, उसका अपना मनमुखी है, जो मन आया सो बोल दिया, जो मन हुआ सो कर लिया।
हम्म। हम्म। हम्म।
और ढोल भी उसी तरह रहता है, लेकिन बजाते हैं ढोल को तो कितना आवाज़ निकलता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसी तरह गवार जो है ना, उसको कुछ नहीं मालूम है, लेकिन वो बोलने लगेगा तो देखने वाला देख के कहेगा कि कितना बढ़िया बोल रहा है।
हम्म।
हमारे सनातन धर्म को जितने भी टारगेट बनाए हुए हैं ना, उन सब का समय आने वाला है।
हम्म। हम्म।
वो कुछ गलत नहीं है, सबसे बड़ा गलत हम हैं, क्योंकि हमको गलत दिखाई दे रहा है कहीं कहीं, हमको गलत नहीं दिखाई देना चाहिए।
हम्म। ढोल गवार शूद्र पशु नारी सकल ताड़ना के अधिकारी, इसका मतलब समझ में आता है आपको?
इसका मतलब आप लोग क्या निकाले, इसका इस इस चौपाई का क्या अनर्थ निकाले हैं, आप लोग से ही हम पूछना चाहते हैं। चौरासी लाख बार हम और आप योनि बदलते हैं, कभी हम मुर्गा कुत्ता बिल्ली सब में रहें, लेकिन
ये सब ये सब जानकारी आपको कैसे पता चला?
ये सब हमारे धर्म ग्रंथ में लिखा हुआ है कि चौरासी लाख योनि है, चौरासी लाख बार शरीर बदलता रहता है, हर में से जाता है, एक में से आता है, एक में से जाता है, और जात पात ही बुनते रह जाएंगे तो फिर आपको मनुष्य जो जन्म मिला हुआ है यह मुक्ति के लिए मिला हुआ है। कि जात पात निस्दिन बुनत उधेरत जात प्रपंच को साथ, हिंदू कोई धर्म है नहीं।
गिरिराज सिंह कहते हैं कि मदरसे में जो शिक्षा दी जाती है वो शिक्षा नहीं, नफरत बोने का एक बीज डाला जाता है, और वहाँ पे जो शिक्षा दी जाती है नफरत फैलाने की शिक्षा, यानी कि एक तरह से ब्रेन वॉश करने की शिक्षा दी जाती है। ऐसे हम हमारे साथ में हिंदू धर्म से संबंध रखने वाले एक व्यक्ति हैं, उनसे हम बात करेंगे। अच्छा, आप क्या सोचते हैं, आपका नाम क्या है पहले बताइए।
हमारा नाम आदित्य कुमार उपाध्याय हुआ, गुरुजी का दिया हुआ नाम अमरदास हुआ, और हम वृंदावन टटिया स्थान के शिष्य रह चुके हुए हैं।
अच्छा। अच्छा। हम्म।
अभी फ़िलहाल में अपने जन्मभूमि पे ही रहते हैं।
अच्छा, हिंदू धर्म क्या कहता है किसी दूसरे धर्म को नीचा दिखाओ, किसी दूसरे धर्म को टारगेट करो, क्या हिंदू धर्म इस तरह की बातें सिखाता है?
नहीं, इस तरह के बातें नहीं सिखाता है। सबसे पहला हम कहना चाहेंगे कि हिंदू कोई धर्म है नहीं, और हम लोगों का धर्म है सनातन धर्म।
धर्म नहीं है। अच्छा।
सनातन धर्म के ही अंग हैं हिंदुत्व,
हम्म।
इस्लामिक, बौद्धिस्ट, ईसाई, जैन, ये सब सनातन धर्म के ही एक अंग हैं।
हम्म। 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 अच्छा।
और हम लोग सनातन धर्म के हैं और हम लोग सबका साथ सबका विकास चाहते हैं।
तो सनातन धर्म में क्या अंतर है और हिंदू धर्म में क्या अंतर? दोनों के बीच में क्या अंतर सनातन और हिंदू में?
कुछ भी अंतर नहीं है।
तो आप कह रहे हैं हिंदू हम है ही नहीं, हिंदू धर्म को।
हम बताएं ना कि वो एक अंग है, अंग है उसमें जिस तरह से एक इस्लामिक धर्म में धार्मिक में बताया जाता है कि टोपी धारण करना है और लुंगी पहनना है, नमाज अदा करना है, ये सब करने से हमको सुन्नत और बरकत की प्राप्ति होती है।
अच्छा। हम्म। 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 हम्म।
उस तरह से हमारे धर्म में बताया जाता है कि पांच वक्त स्नान करना है, ठाकुर जी को भोग लगाना है, मतलब अपने धार्मिक क्रिया में तिलक लगाना है, ति, तिलक लगाना है, शिखा रखना है, ये सब एक रहने और रहन सहन का तरीका बताया जा रहा है हिंदू धर्म में।
हम्म। हम्म। अच्छा, यानी कि जीवन दिनचर्या है, जीने का तरीका बताता है। हम्म। हिंदू धर्म में। अच्छा, तो आप हाँ हाँ।
और सभी धर्मों में, सभी धर्मों में रहने रहने का, खाने का, चलने का, बोलने का एक तरीका बताया जाता है।
हम्म।
उस तरीका को आदमी को फॉलो करना चाहिए, ये ना कि एकदम नहाते हैं हम।
तो आप पांच वक्त नहाते हैं? पांच वक्त।
हाँ, हमारे गांव में किसी से पूछिए।
मुस्लिम भी पांच वक्त का नमाज अदा नहीं कर पाते हैं, आप पांच वक्त नहा भी लेते हैं।
नहीं, मैं स्नान करता हूँ पाँच वक्त। अभी तीन ती, तीन वक्त का हो गया है स्नान।
कितना कितना बजे स्नान करते हैं पहला स्नान?
सुबह पहला चार बजे स्नान होता है, फिर सुबह उसके बाद में मंगला आरती हो करके ठाकुर जी को विश्राम दे करके फिर श्रृंगार आरती होता है।
हाँ। हम्म। हम्म।
श्रृंगार आरती दस बजे स्नान करते हैं।
हम्म।
उसके बाद में जो है आपको एक बजे होता है दोपहर टाइम में।
हम्म। हम्म।
फिर जो है उसके बाद में शाम को संध्या चार बजे होगा, फिर रात को आठ बजे होगा।
हम्म। अच्छा, इतना वक्त स्नान करते हैं।
हम्म।
अच्छा, वृंदावन में आपको क्या क्या सिखाया गया था?
हाँ,
वृंदावन में क्या क्या सिखाया जाता है?
वृंदावन में क्या?
वृंदावन में आपको क्या क्या चीज सिखाया गया था?
वृंदावन में हमको भजन करने सिखाया गया। हम संत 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 महात्माओं के साथ में घूमे हुए हैं।
हम्म।
हमको भजन करने का तरीका बताया गया है कि किस तरह से भजन करना है, किस तरह से अपने नियम में रहना है, क्या क्या आहार करना है, क्या विचार करना है।
हम्म। हम्म। वृंदावन में। हम्म। वृंदावन में क्या ये सिखाया जाता है कि मुस्लिमों को नीची नजर नजर
वृंदावन में मुसलमान में बहुत बड़े भक्त हुए हमारे ठाकुर जी के, जिसका नाम है रसखान, और हम लोग का टटिया स्थान रसखान के ही बिलोंग से आते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
कोई भी मुसलमान की कटाक्ष नहीं करते हैं। वृंदावन में भी इस्लामिक धर्म है और अन्य धर्म है और वहाँ रहते हैं, सभी कृष्ण की ही नाम लेते हैं।
अच्छा, वृंदावन में मुस्लिम समाज के लोग आते हैं?
एकदम आते हैं, ठाकुर जी की माला में भी आते हैं, आरती में भी आते हैं।
हम्म। हम्म।
लेकिन वो अपने धर्म में रहते हैं, वो अपने धर्म को मानते हैं, हमारे धर्म को मानते हैं।
हम्म।
हम लोग मोहब्बत फैलाते हैं, हम लोग जो है ना, हम लोग कटाक्ष नहीं फैलाते हैं, हम लोग किसी को दिल को ठेस नहीं पहुंचाने का काम करते हैं।
हम्म। हम्म। तो नफरत कौन फैलाता है?
नफरत फैलाने वाले बहुत सारे दुष्ट प्रवृत्ति के हमारे और आपके बीच में ही रहते हैं, कुछ हमारे और आप जैसे से ही रहते हैं, कुछ जो हमेशा उनकी आदत होती है कटाक्ष करने की।
हम्म। हम्म।
आप अच्छे बात भी बोलेंगे तो उसमें भी वो बुराइयाँ ही ढूंढेंगे, क्योंकि उनकी आदत है बुराइयाँ ढूंढना।
हम्म। हम्म।
ऐसे है बहुत सारे व्यक्ति हैं।
अच्छा। अच्छा, हिंदू धर्म में कहा जाता है कि यहाँ पर हिंदू धर्म में बहुत कुरीतियाँ हैं, बहुत ऊंच नीच का भाव है, छुआछूत का भावना है, तो हिंदू धर्म जो है ना अच्छा धर्म नहीं है।
हम तो कहेंगे कि कोई धर्म में आप मत रहिए, आप मानव धर्म को स्वीकार करिए।
हाँ।
मानव धर्म ही हमारा, आप भी मानव है, हम भी मानव है और सभी मानव है।
आप कहाँ हिंदू धर्म को स्वीकार किए? आप भी मानव धर्म।
हम मानव धर्म में ही हैं, हम मानव धर्म में ही हैं, हम अपने मानव धर्म को ही मान्यता देते हैं।
हाँ। हम्म। हम्म।
हमारे लिए कोई जात पात नहीं है, हम किसी के साथ बैठते हैं, किसी के साथ मतलब आनंद लेते हैं।
नहीं, जात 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 पात तो होता है, छो, छोटा वर्ग ऊंचा वर्ग छोटा, जात पात तो शुरू से ही।
नहीं नहीं, हमारे स्वामी जी कहते हैं कि जात पात निसदिन बुनत उधेरत जात प्रपंच को सागर,
हाँ। हाँ।
तो ठाठ बनाए धरी मिहिरी को रे पुरुष त्यागर।
हम्म। हम्म।
कहने का मतलब कि अब माया को आगे कर कर के और जात पात ही बुनते रह जाएंगे तो फिर आपको मनुष्य जो जन्म मिला हुआ है यह मुक्ति के लिए मिला हुआ है। आप चौरासी लाख बार हम और आप योनि बदलते हैं, कभी हम मुर्गा कुत्ता बिल्ली सब में रहें, लेकिन
हम्म। ये सब ये सब जानकारी आपको कैसे पता चला?
ये सब हमारे धर्म ग्रंथ में लिखा हुआ है कि चौरासी लाख योनि है, चौरासी लाख बार शरीर बदलता रहता है, हर में से जाता है, एक में से आता है, एक में से जाता है, ऐसे होता है। आज जितने भी जो कुछ भी हम अगल बगल में देख रहे हैं ये सब जीव ही है।
हाँ। हम्म। हम्म।
और यह जीव में आज आज यह जीव इतना दिन का उसको जीने का वो है, जिया उस फिर बदला, फिर आज बैल है, भैंसी है, गधा है, घोड़ा है, जानवर है, इस प्रकार से
तो ये सब ये सब तो शास्त्र में नहीं लिखा हुआ है।
लिखा हुआ। आप शास्त्र पढ़िए, आप जो है मनुस्मृति पढ़िए, उसमें पूरा लिखा हुआ है।
हम्म।
आप गरुड़ पुराण पढ़िए, गरुड़ पुराण में पूरा लिखा हुआ है।
हम्म।
आप
मनुस्मृति कैसे पढ़े? मनुस्मृति तो बाबा साहब अंबेडकर दो हजार उन्नीस सौ पच्चीस में जला दिए थे। मनुस्मृति बाबा साहब अंबेडकर।
अब देखिए, आप बाबा साहेब को पढ़ रहे हैं तो फिर मनुस्मृति कहाँ से समझ में आएगा? आप जब बाबा साहेब को आप कोई एक व्यक्ति का लिखा हुआ फॉलो कर रहे हैं तो पूरा ब्रह्मांड को आप कैसे फॉलो करिएगा?
हाँ। यानी कि बाबा साहब को पढ़ेंगे तो मनुस्मृति नहीं समझ में आएगा ना?
एक एक नहीं समझ में आएगा।
काहे?
कोई एक व्यक्ति का आप लेकर के चलिएगा तो कभी भी नहीं समझ में आएगा।
हाँ।
कोई एक धर्म को लेकर चलिएगा तो कभी भी नहीं समझ पाइएगा कि मानव धर्म क्या है।
हाँ।
मानव धर्म को समझने के लिए आज जिन बाबा साहेब का नाम ले रहे हैं वो बाबा साहेब ही मानव धर्म को ही फॉलो किए।
हाँ।
वो मानव धर्म को ही फॉलो किए।
नहीं वो तो लास्ट में बौद्ध धर्म बन गए थे। अच्छा बता रहे हैं मनुस्मृति को समझने के लिए संविधान नहीं पढ़ सकते हैं ऐसा कुछ है क्या? यानी कि बाबा साहब को नहीं पढ़ सकते तभी मनुस्मृति समझेंगे।
संविधान हम नहीं कहें, हम कहें कि कोई एक व्यक्ति को आप फॉलो कर करके ग्रंथ को नहीं समझ सकते हैं, ग्रंथ के रहस्य को नहीं समझ सकते।
हम्म। यानी कि बाबा हाँ हाँ यानी कि अगर हमको मनुस्मृति समझना है तो बाबा साहेब को साइड करना होगा।
सिर्फ़ मनुस्मृति ही नहीं, अन्य ग्रंथ
हम्म। अच्छा मनुस्मृति में और क्या क्या चीज़ अच्छा अच्छा है?
बहुत सारे।
क्या क्या जैसे कुछ बताइए।
आपको मानव धर्म की विशेषता का महत्व समझ में आएगा, आप जा करके पढ़िए।
हम्म। अच्छा ढोल गवार शूद्र पशु नारी सकल ताड़ना के अधिकारी इसका मतलब समझ में आता है आपको?
इसका मतलब आप लोग क्या निकाले, इसका इस इस चौपाई का क्या अनर्थ निकाले हैं, आप लोग से ही हम पूछना चाहते हैं। इसका अर्थ तो हमको बहुत अच्छा समझ में आता है, लेकिन आप लोग क्या अनर्थ निकाले हुए हैं?
नहीं हम नहीं निकाले शिक्षा मंत्री निकाले बिहार की शिक्षा मंत्री।
हाँ तो इस पे हम कोई टिप्पणी नहीं करना चाहते। ये रामायण रामचरितमानस का ग्रंथ है, चौपाई है, सुंदरकांड से लिया गया है, इसलिए हर समय इसका हम कुछ नहीं हो।
हाँ। हम्म। हम्म। रामचरितमानस में शिक्षा मंत्री का है कि बहुत खराब खराब चीज़ है उसको हटाना चाहिए।
आपको देखिए, जो भी जो कुछ कह रहा है कोई कहने दीजिए, ठीक है।
हम्म हम्म हम्म
हमको जो है, अब हम कहेंगे कि कुरान में ये गलत है, ये हम कहेंगे बाइबिल में ये गलत है, तो ये सब वो कुछ गलत नहीं है।
हम्म हम्म
सबसे बड़ा गलत हम हैं, क्योंकि हमको गलत दिखाई दे रहा है कहीं कहीं।
हम्म।
हमको गलत नहीं दिखाई देना चाहिए, हमको कहीं भी गलत नहीं दिखाई देना चाहिए। जब आप अंदर स्वस्थ रहेंगे, स्वच्छ रहेंगे।
अच्छा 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 रामचरितमानस आप पढ़े हैं?
हाँ पढ़े हैं।
रामचरितमानस में एक ये है दोहा है उसको दोहा तुम नहीं जानते वहाँ पे एक दर्शाया गया है कि कोई सुनिए सुनिए।
हम अपने धर्म ग्रंथ से कुछ नहीं कहना चाहेंगे और उसके लिए आपको करना है तो हमारे साथ में मंदिर में चलिए, हनुमान जी का मंदिर में चलिए, तब रामचरितमानस खोलेंगे, तब आपको एक एक उत्तर का प्रश्न का देंगे।
हम्म हाँ। नहीं नहीं एक बात बताइए शिक्षा
अब हर हमेशा अभी हम खेलने कूदने के समय में हैं, आप कहिएगा कि ये माला कैसे जपते हैं, तो ऐसे थोड़ी होगा। अभी हम दुकान पे जाने का समय में हैं, तो आप ये पूछिए कि व्यापार की
अच्छा सुनिए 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 एक बात बताइए ना। रामचरितमानस में लिखा गया है कि कोई भी सुंदर स्त्री ना अपने भाई को देख करके सुन सुन
आप बार बार रामचरितमानस को ही टारगेट क्यों बनाए हैं?
नहीं टारगेट हम
हमारे देश में रामचरितमानस क्यों जलाया गया, हम लोगों से पूछना चाहते हैं।
रामचरित रामचरित मानस नहीं गया जला गया मनुस्मृति जलाया गया।
रामचरितमानस जलाया गया, हम अपने टीवी पे, टीवी पे देखे अपने आंखों से, क्यों जलाया गया, ऐसा क्यों जलाया गया, क्यों जलाए?
हम्म। कौन जलाया रामचरित मानस? कौन जलाया रामचरित मानस?
हमारे धर्म को जितने भी, हमारे सनातन धर्म को जितने भी टारगेट बनाए हुए हैं ना, उन सब का समय आने वाला है।
हम्म। हम्म। अच्छा रामचरित मानस को तो नहीं जलाया गया अभी तक?
और शुरू से हम लोगों को मतलब शांति उत्पन्न करना है, शांति वाहक बनते हैं।
हम्म।
हमारे जितने भी ग्रंथ हैं कटाक्ष नहीं करता है, मार काट नहीं सिखाता है। हमारे हमारे ग्रंथ जो है ना, एक दूसरे को शांति और मोहब्बत की बातें सिखाता है।
एकदम सिखाता है एकदम सिखाता है। ढोल गवार शूद्र पशु नारी सकल ताड़ना के अधिकारी का अर्थ बता दीजिए तब हमको। अर्थ हमको नहीं पता है।
ढोल मतलब क्या होता है, कैसा होता है ढोलक?
ढोल मतलब ढोलक। ढोलक कैसा होता है?
हाँ बताइए कैसा होता है?
बजाने लायक होता है।
हाँ
आप पूरा बताइए ना।
हाँ? तब ढोल ढोल कैसा होता है?
आप बताइए ना। आप बताइए ना इसका इस दोहा का अर्थ क्या होता है?
तो हाँ बवाल हुआ था तो ढोल को देखते हैं, एक तरफ़ चमड़ा लगा रहता है, इधर भी चमड़ा लगा रहता है, बीच में खाली रहता है।
अर्थ पर बवाल हुआ था बहुत ज़बरदस्त। हम्म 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 हम्म
समझ रहे हैं ना? बीच में खाली रहता है ढोल। गवार भी उसी तरह रहता है, उसका पूरा मन खाली रहता है, उसका अपना मनमुखी है, जो मन आया सो बोल दिया, जो मन हुआ सो कर लिया।
हम्म हम्म हम्म
और ढोल भी उसी तरह रहता है, लेकिन बजाते हैं ढोल को तो कितना आवाज़ निकलता है।
हम्म हम्म हम्म
उसी तरह गवार जो है ना, उसको कुछ नहीं मालूम है, लेकिन वो बोलने लगेगा तो देखने वाला देख के कहेगा कि कितना बढ़िया बोल रहा है, लेकिन वो ज़्यादा बोल रहा है।
हम्म।
छलकत गगरी छलकत जाए, अधकल गगरी छलकत जाए।
अच्छा शूद्र का मतलब?
शूद्र का मतलब क्या हुआ? शूद्र का मतलब होता है वर्ण।
हम्म
चार वर्ण में भगवान बांटे हुए हैं, हमारे शरीर को चार वर्ण में बांटे हुए हैं हमारे ऋषि मुनियों ने।
हम्म हम्म हम्म
ऊपर बताया गया है, गर्दन से ऊपर ब्राह्मण बताया गया है, जो बोलने वाले हैं वो ब्राह्मण हैं, और जो रक्षा करने वाले हैं हाथ, ये क्षत्रिय हैं, और ये जांग को बताया गया है वैश्य, और शूद्र को बताया गया है चरण।
हम्म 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 हम्म
अब भगवान का जब तक हम लोग चरण नहीं पकड़ते हैं तब तक कल्याण भी नहीं होता है।
हम्म। तो शूद्र का कहीं कोई कहाँ कोई ब्राह्मण चरण पकड़ता है?
मुंह, कौन आदमी मुंह अपना मुंह से अपना पैर खाता है?
हम्म।
कौन आदमी मुंह से पैर खाता है बताइए,
यानी यानी कि ब्राह्मण शूद्र का पैर नहीं छू सकता है।
बताइए ना, कौन आदमी मुंह से पैर खाता है? क्यों नहीं छू सकता है? हमारे सर एक राम उदार राम मास्टर साहब थे, चमार थे जात के, लेकिन वो मास्टर थे, हमको पढ़ाते थे। आज हम कंठी बाने हैं, साधु हो गए हैं, मतलब धर्म में आ गए हैं, फिर भी सर को देखते हैं तो हम पैर छू करके प्रणाम करते हैं, सर प्रणाम, तो कहते हैं कि ठीक है, आनंद रहो, खुश रहो।
हम्म हम्म।
तो यही है मानवता, इसी को कहते हैं मानवता।
अच्छा मगर हिंदू धर्म में हाँ।
जहाँ जा मानव धर्म पे आइए।
हम्म यही हम कह रहे हैं कि मानव धर्म पे आइए। सबसे बड़ा धर्म है मानव धर्म है ना?
हाँ,
अच्छा तो हिंदू धर्म में जो आप बताया कौन कौन बताया? ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य और शूद्र। तो यही तो ऊंच तो सनातन धर्म में।
हिंदू धर्म में नहीं, ये कोई धर्म में नहीं, हम वर्ण के ऊपर बताए हैं।
अच्छा वर्ण है व्यवस्था।
ये जो आप चौपाई पूछे हैं उसके अनुसार हम बताए हैं।
हाँ।
तो फिर आप पूछे हैं कि शूद्र क्या होता है, तब फिर पूरा हम समझा करके बताए हैं आप।
अच्छा ये बात बोल दिए थे सम्राट चौधरी भाजपा के नेता हैं। वो कहे थे कि ब्राह्मण श्रेष्ठ होता है। क्या ब्राह्मण ही श्रेष्ठ होता है सिर्फ़?
नहीं, ऐसा नहीं कहा जा सकता है कि सिर्फ ब्राह्मण ही श्रेष्ठ होता है, क्योंकि हमारा चरण हमको जहाँ ले नहीं जाएगा, अब मुंह चला जाएगा तो फिर क्या रह गया।
हम्म। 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 हम्म।
तो सब आपको ये हमारे मोदी जी कहते हैं सबका साथ सबका विकास। जब तक पैर हमारा साथ नहीं देगा तब तक हम खड़े नहीं रह सकते हैं, जब तक हाथ हमारा काम नहीं करेगा तब तक हम भोजन नहीं कर सकते, कुछ काम नहीं कर सकते। जब तक हमारा जांग काम नहीं करेगा ना तब तक हम मतलब कि मजबूती नहीं धारण कर सकते, और जब तक हमारा मुंह नहीं बोलेगा तब तक सामने वाला समझ नहीं सकता। इसलिए मोदी और योगी हमारे आइडियल हुए और दोनों आदर्श हैं, पूजनीय हैं, और कभी भी पूजेंगे, भले पूरा दुनिया उनको गाली दे, उनका विपक्ष जो भी करे, लेकिन हम उनको आइडियल कहते हैं, सैल्यूट करते हैं और कहते हैं कि इस तरह से और आगे देश को बढ़ाइए और हम लोगों में भी परिवर्तन लाइए और जात पर जात प्रपंच को हटा करके मानवता धर्म स्थाप स्थापित करिए अपने।
हम्म। हम्म। चलिए जात पात को हटा करके मानवता धर्म को स्थापित कीजिए। ऐसे में क्या नाम बताया आप अपना?
अमरदास।
अमरदास। कहाँ से?
हम्म, वृंदावन से।
वृंदावन से। अमरदास है वृंदावन से। बातचीत कैसा लगा प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। बने रहे JOHAR HIND के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।